हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 3 Matrices का एग्जांपल नंबर 15 देखते हैं क्या है। फाइंड ए बी, ए और बी की हमें प्रोडक्ट निकालनी है। ए मैट्रिक्स हमें ये दे रखी है, बी मैट्रिक्स ये दे रखी है। अब ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा है, बट इसकी एक ट्रिक है। कई बार क्या होता है, एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाता है इस टाइप का, तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, वो चीज मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ। ए मैट्रिक्स हमारी क्या है, जिसके अंदर क्या है, हमारी एक कॉलम जीरो दे रखी है, जीरो जीरो माइनस वन और टू। और बी मैट्रिक्स ऐसी है जिसके अंदर हमें एक रो हमें जीरो दे रखी है, थ्री फाइव जीरो जीरो। अगर आपको ऐसी मैट्रिक्स मिल जाए कि जिसमें एक कॉलम जीरो हो और दूसरी की रो जीरो हो, तो हमेशा उन दोनों की प्रोडक्ट का रिजल्ट जीरो आता है। तो आप डायरेक्टली यहां पे टिक कर सकते हैं। तो इसको मैं करके भी दिखाता हूं यहां पे ए और बी की प्रोडक्ट। तो देखो भाई, इसके एलिमेंट्स क्या है, जीरो माइनस वन जीरो टू, और दूसरी जो मैट्रिक्स है उसके एलिमेंट क्या है, थ्री फाइव और जीरो जीरो। तो यहां पे रो से कॉलम वाइज हम प्रोडक्ट करने वाले हैं, तो कर लेते हैं भाई। जीरो की थ्री से मल्टीप्लाई जीरो, माइनस वन की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, फिर जीरो की फाइव से मल्टीप्लाई जीरो, टू की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो। फिर यहां पे देखो ये आ गई हमारे पास। अब देख लो दोबारा से, फिर जीरो की थ्री से मल्टीप्लाई जीरो, टू की जीरो से जीरो, जीरो की फाइव से जीरो, टू की जीरो से जीरो। तो ओवरऑल रिजल्ट जो आया हमारा वो क्या आ गया, जीरो मैट्रिक्स आ गया, जीरो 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 जीरो। समझ में आ गई ट्रिक? मेन चीज यही थी इस क्वेश्चन के अंदर जो मैंने आपको समझानी थी। अगर किसी मैट्रिक्स की कोई सी भी कॉलम जीरो है या फिर फर्स्ट मैट्रिक्स की रो जीरो है और सेकंड की कॉलम जीरो है, तो उन दोनों की प्रोडक्ट हमेशा क्या आएगी, जीरो के इक्वल आएगी। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। बस इसी प्रॉपर्टी का यहाँ पे यूज होने वाला है। कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.